हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि gauri chauri, जिसको yellow tikoma भी कहते हैं, उसको आप गमले में लगाकर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका आपको बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वैसे तो gauri chauri के पौधे को ज़मीन में अगर आप लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है और बहुत थोड़ा बड़ा भी पौधा हो जाता है, झाड़ीनुमा पौधा होता है, इसलिए फूल इसमें बहुत ज़्यादा आते हैं। लेकिन अगर आप इसकी कटिंग को, इसके स्टेम कटिंग को आप लगाकर और गमले में लगाएंगे तो इसमें तब भी इसमें फूल बहुत ज़्यादा आते हैं। हमारे पास जो ये पौधा आपको दिखा रहे हैं, ये लगभग डेढ़ साल का पौधा है और इस पर पिछले साल भी बहुत ज़्यादा फूल आए थे और इस साल भी फूल आ, बराबर आते रहे हैं। लेकिन मेन सीज़न जो इसका होता है वो यही होता है बरसात के बाद का, जैसे ही बरसात का मिडिल होता है, अगस्त के महीने से लेकर और आगे फ्लावरिंग होती रहती है। जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तब इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, उस समय पौधा रेस्ट पीरियड में चला जाता है। और इसमें आपको सबसे ध्यान देना है कि अगर आप ज़्यादा फूल लेना चाहते हैं तो आपको पेड़ जो जिससे कटिंग लेनी है वो कटिंग जहाँ से लें उस पौधे में फूल पहले से आ रहे हों तब उसकी कटिंग लें, तो इसमें पौधे में छः महीने के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होने लगती है। और इसको ज़्यादा कोई केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत कम केयर वाला पौधा है। इधर देखिए एक पौधा ये कटिंग से हमने इधर लगाया हुआ था, तो ये छोटा पौधा है अभी। और शुरुआत में आप आठ से दस इंच के गमले में लगाएं। पहले आप इसको चार से पाँच इंच के गमले में आप इसकी कटिंग को ग्रो करें, उसके बाद आठ से दस इंच के गमले में लगाएं। और जब इसमें इस तरीके की फ्लावरिंग दिखने लगे उस समय आप इसको किसी बड़े पॉट में शिफ्ट कर दें, बारह से चौदह इंच के गमले में लगा दें तो सबसे अच्छा फ्लावरिंग आपको मिलेगा। लेकिन रूट जो इसकी जड़ें हैं, अगर आप इसको फ्लावरिंग के समय शिफ्ट करें तो उसकी जड़ों को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, नहीं तो ये फ्लावर ड्रॉप कर देगा। इसके फूल गुच्छों में आते हैं, बहुत बड़े-बड़े गुच्छे लगते हैं, तो बहुत सुंदर लगता है पौधा देखने में। और अगर इसकी आप मिट्टी की बात करें तो मिट्टी में कुछ नहीं है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलाना होता है, बस नॉर्मल मिट्टी लीजिए, एक भाग एक भाग वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट लीजिए और थोड़ी सी इसमें सैंड मिला दीजिए, जो बालू होती है नहर वाली, जिससे जो वेल ड्रेन्ड सॉइल बन जाएगी इसकी। ये देखिए कटिंग से अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो इस तरीके की एक शाखा लीजिए और कटिंग आप उसी पौधे से लें जिसमें फ्लावर आ रहे हों अच्छे से। ये देखिए इस तरीके की यहाँ पर पहले से ही कली निकली हुई है और इसको हम लगा देंगे। आप चाहें तो इसको केवल सैंड में भी लगा सकते हैं या नॉर्मल मिट्टी में लगाएं। आप जब इसकी कटिंग लगाएं तो इसमें कंपोस्ट बिल्कुल ना मिलाएं। और ये पंद्रह से बीस दिनों में इसमें पत्तियाँ निकल आती हैं, एक महीने के अंदर अंदर आपकी कटिंग तैयार हो जाती है। और इसको जब कटिंग से आप लगाएंगे तो इसमें फ्लावर जो है बहुत जल्दी निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। आप इसको साल में दो तीन बार भी अगर थोड़ी थोड़ी वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट देते रहेंगे तो इसके अलावा इसको कोई भी फर्टिलाइजर देने की जरूरत नहीं पड़ती है।
दोस्तों एक बात।
और ध्यान रखें कि इस पौधे को हर साल आप दो से तीन इंच गमला बढ़ाकर उसमें ट्रांसप्लांट करते रहें और रिपोर्ट करते रहें, तो इससे आपको लगातार फूल मिलते रहेंगे, क्योंकि इसकी जड़ें जो हैं बहुत तेज़ बढ़ती हैं और जब जड़ें गमले में एकदम भर जाएंगी तो इसकी पौधे की जो पत्तियाँ हैं वो छोटी होने लगती हैं। और इसको फुल सनलाइट मिलनी चाहिए, इस जगह पर आप रखें। तो वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।